नमस्कार, मेरा नाम है अभिनव तुषांशु पांडे और अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज हमारे डिस्कशन का जो है, जो मेन टॉपिक है वो क्या है, वो ये है कि अभीप्सा मतलब आप अभीप्सा पर कोर्स क्यों खरीदें, या फिर अगर आपको फिजिक्स पढ़ना है तो आपको हमारे साथ में जो है जुड़ने से क्या फ़ायदा होगा। तो देखिए, अभीप्सा के ये जो कुछ फंडामेंटल स्टेप्स हैं जिनके बारे में मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। सबसे पहले अभीप्सा क्या करता है, अभीप्सा जो है आपकी ज़रूरतों को समझते हुए आपके हिसाब से जो है एक गोल सेट करता है। अब ये गोल सेट करता है, इसका मतलब क्या है कि भैया एग्ज़ाम में अच्छे नंबर लाना है, ये गोल नहीं होता है। गोल ये होता है कि आपको जो भी जिस भी एग्ज़ाम में जो है जो भी परफॉर्मेंस देना है, उस परफॉर्मेंस के लिए आप कौन से एग्ज़ाम को चूज़ कर रहे हैं, उस एग्ज़ाम के रिक्वायरमेंट्स क्या है, आपको कौन-कौन सी चीज़ें आनी चाहिए, उनमें से कब कब कैसे कैसे करेंगे, ये सारी चीज़ों को जानना, ये जो है हो गया हमारा गोल सेटिंग। एक बार जब हम लोगों ने गोल सेटिंग कर ली तो हम आ जाएंगे हमारे दूसरे स्टेप में, और यहाँ हम जो है एक रणनीति बनाते हैं। जैसे कि हम लोगों ने आप, आप लोगों ने जो है इससे पहले एग्ज़ाम के समय में जो है हमारे ब्लूप्रिंट वाली वीडियोस देखी होंगी। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि जो आपका जैसे छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल है, इसके बोर्ड को देख के, इसके द्वारा जारी किए गए जो भी कागजात हैं उनको देखने के बाद में विगत वर्षों के प्रश्न पत्रों को देखते हुए हम जो है अपनी रणनीति तय करते हैं कि हम कुल मिला के कौन-कौन सा काम करेंगे, कैसे कैसे जो है हम अपने कोर्स को आगे बढ़ाएंगे और अंत में जो है हमारा रिजल्ट कब तक कैसा होना चाहिए, ये सारी चीज़ें जो है हम यहाँ तय करते हैं। इसके अगली, अगला स्टेप क्या है, हम सीखते हैं, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्या कि हमको सीखना है। आप हर बार जो है जब अभीप्सा के साथ जुड़े हुए होंगे तो हर एक लेक्चर के साथ में जो है न सिर्फ आप वीडियो देख रहे होंगे बल्कि उसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें जो आप सीख रहे हैं आपको इमीडिएटली हर एक वीडियो के अंत में आपको टेस्ट दिलाना पड़ेगा। उस टेस्ट में जो है आप लोगों ने क्या समझा, कितनी चीज़ें याद रखी, कैसे जो है आप रिटेन कर पा रहे हैं, इन सारी चीज़ों का ध्यान रखा जाएगा। तो एक बार जब हमारे सीखने का स्टेप जो है आगे चलने लगेगा तो हमारा अगला स्टेप क्या है, हमारा अगला स्टेप है कि जो भी हम लोगों ने सीखा है उसका असेसमेंट करना, मतलब ये देखना कि हम सीख कितने अच्छे तरीके से रहे हैं, आपके जो है किस सब्जेक्ट में कितने मार्क्स आ रहे हैं, आपका न्यूमेरिकल कैसा है, आपका कंसेप्चुअल कैसा है, उसके बाद में आप दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का उत्तर कैसे देते हैं, लघु उत्तरीय प्रश्नों में आपकी पकड़ कितनी अच्छी है, ये सारी चीज़ों को देखना जो है हमारा क्या है, ये हो गया असेसमेंट का जो है स्टेज। इस स्टेज के बाद में जब हम आगे बढ़ेंगे तो हमारे पास में क्या है, असेसमेंट के बाद में अगला स्टेप आता है इम्प्लीमेंटेशन का। मतलब हम लोगों ने जो जो चीज़ें सीखी हैं और जो जो चीज़ें एनालाइज की हैं उसके हिसाब से हम एक बार फिर से जो है नई चीज़ें इंप्लीमेंट करेंगे ताकि जो चीज़ें छूट गई हैं उन चीज़ों को सही किया जा सके। और इसके साथ साथ हमारा एक और स्टेप है और वो क्या है, वो है कोर्स करेक्शन का। कोर्स करेक्शन का मतलब ये है कि अगर हम अपने रास्ते से भटक रहे हैं, अगर हम वो नहीं काम कर रहे जिसकी हम हमको ज़रूरत है, तो फिर हमारे अपने उद्देश्य पर पहुंचना वो हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। तो तय किए हुए रास्ते में से अगर हमको कोई भी भटकाव है तो उसको सही करने का काम होता है कोर्स करेक्शन का। ये भी इस मामले में भी Abhipsa की पूरी टीम आपका सहयोग करने वाली है। और इससे जो है अंत में हम कहाँ पहुँचने वाले हैं, हम उस उद्देश्य को पा लेंगे जिसको लेकर हम आगे बढ़े थे। तो ये हमारा एक लाइफ साइकिल हो गया, जिस लाइफ साइकिल के तहत जो है हम यहाँ पर पढ़ाई करने वाले हैं। ठीक है, अगली चीज़ ये है कि हम भौतिकी में क्या सीखने वाले हैं। तो भौतिकी में जो है सबसे पहले हम अपना फंडामेंटल क्लियर करने वाले हैं। अब ये फंडामेंटल क्लियर करने का मतलब क्या है, बहुत से हमारे जो विद्यार्थी हैं वो ऐसे हैं जिन्होंने को, कोरोना के चलते हुए नौवीं में दसवीं में हमारे बहुत सारे बेसिक्स छूट गए। आप ऑनलाइन कितनी भी पढ़ाई कर लें, लेकिन फिर भी जो है असल में जिन सारी चीज़ों की आपको आवश्यकता थी, गणित गणित के जितने जितने कंसेप्ट हैं, विज्ञान से जुड़ी हुई जितनी भी सारी चीज़ें हैं, जो भी आपको समझ में दिक्कत है, तो अब क्या होता है कि अगर आप किसी एक टीचर से पढ़ रहे होते हैं तो वो आपको उसी क्लास के रिजल्ट को इम्प्रूव करने के लिए फोकस कर रहा होता है। लेकिन अगर आप हमारे साथ जुड़ेंगे तो हम क्या करेंगे, हम आपकी जो नुकसान हो चुके दो साल में जो है जितने भी पढ़ने की हैबिट्स हैं या आपके नॉलेज में जो नुकसान हुआ है, हम उन चीज़ों का ध्यान में रखते हुए ही अपने कोर्स को डिज़ाइन कर रहे हैं। और इसके कारण क्या होगा कि इसके कारण जब आप हमारे साथ में जुड़ेंगे तो हम आपको गणित में, विज्ञान में और सामान्य समझ में जो भी गैप रह गया है उन गैप को भरने का काम करते रहेंगे। तो न सिर्फ आप हर रोज़ एक नई चीज़ें सीखेंगे, बल्कि हर रोज़ आप उन चीज़ों को भी रिवाइज कर रहे होंगे हमारे साथ साथ, जिनका उपयोग आपको फाइनली अपने परफॉर्मेंस में करना है। ठीक है, तो ज़ीरो से हीरो तक, लेवल से शिखर तक, ये जो है हमारा नारा है। और हम आपको जिस भी स्तर पर आप हैं वहाँ से जो है सबसे पहले हम आपके पूरे फाउंडेशन को, फंडामेंटल्स को क्लियर करके और फिर आपकी जर्नी लेके जाएंगे वहाँ जहाँ आपका स्कोर अच्छा हो। इसके साथ में हम विस्तृत एवं बारीक अध्ययन करते हैं। अब इसका मतलब क्या होता है देखिए, तो विस्तृत एवं बारीक अध्ययन का मतलब ये है कि भैया कई बार होता क्या है कि हमारे हमारे बुक में जो है, एक तो क्या होता है स्कूल्स में जो है टाइम की कमी होती है, हमको लिमिटेड नंबर ऑफ पीरियड्स मिले होते हैं और उसके कारण जो है हमारे काम करने का तरीका भी थोड़ा उसी के हिसाब से बढ़ जाता है। तो हम यहाँ पर ज़्यादा डिटेल में नहीं जा पाते, लेकिन जब आप Abhipsa से जुड़ेंगे तो वो ऐसी कोई सी भी डिटेल जिसको समझने से आपकी पढ़ाई में आपको सहयोग मिलेगा, उन सारी डिटेल्स को हम बिल्कुल बाकायदा डिस्कस करेंगे, एक नहीं दो नहीं कई बार डिस्कस करेंगे।
ताकि आपसे कोई चीज़ छूट ना जाए, ठीक है। अगली बात क्या कर रहे हैं, आंकिक प्रश्न। ये प्रॉब्लम जो है मैंने बहुत सारे स्कूलों में, विद्यालयों में देखा है कि सबसे ज़्यादा किसी चीज़ को अगर फिजिक्स जैसे सब्जेक्ट में इग्नोर किया जाता है तो वो है हमारे आंकिक प्रश्न। तो आंकिक प्रश्नों पर यहाँ पर हम विशेष जोर लगाएंगे, हम वो सारी चीज़ें सीखने की कोशिश करेंगे जिसके कारण जो है आपके आंकिक प्रश्न मजबूत हो, आपका कंसेप्ट अच्छा हो और आप अच्छा परफॉर्म कर पाएँ। फिर तथ्यात्मक प्रश्न, भाई ऐसा होता है कि कंसेप्ट से जुड़े हुए भी बहुत सारे ऐसे प्रश्न होते हैं कि भाई ये कर देंगे इसकी बजाय वो करते हैं तो क्या होगा, ये सारी कंडीशंस आती हैं, हम उस पर एक स्पेशल सेशन करते हैं। आपको यहाँ पर हमारी आ, एक क्या कहना चाहिए पीरियोडिक मैनर में आपको हमारी लाइव क्लासेस भी मिलेंगी जहाँ पर आप हमसे सीधे जुड़ के बहुत सारी चीज़ों को डिस्कस कर पाएंगे। ये सारी चीज़ें भी होने वाली हैं। अब सिमुलेशन का मतलब आप लोगों ने समझा है? सिमुलेशन, जितने लोग गेम खेलते हो ना गेम, उतने सारे लोगों को सिमुलेशन का मतलब बिल्कुल समझ में आता होगा। आप अपने मोबाइल से एरोप्लेन उड़ाना सीख सकते हो, तो वो एक ऐसा गेम है जिसमें उसके सारे कंट्रोल्स दिए हुए हैं, आपको एकदम असली वाली स्थिति जैसी स्थिति बना के दी जाती है ताकि आप वो महसूस कर सकें जो असल के प्लेन में होता है। उसी प्रकार फिजिक्स में भी जो है क्या होता है, हम सिमुलेशन का उपयोग करते हैं। तो सिमुलेशन में क्या होगा कि हम जो है आपको रियल लाइफ से जुड़े हुए एग्जाम्पल तो देते ही हैं, लेकिन रियल लाइफ से जुड़े हुए अगर आपके सामने में सिमुलेशन रख दें जिसके लिए हम पूरी तरीके से प्रयासरत हैं और अभीप्सा की टीम तत्पर है कि आपको ये सारी चीज़ें मिलती रहे, तो जब हम सिमुलेशन का उपयोग करेंगे तो जाहिर सी बात है आपको चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ में आएंगी, क्योंकि ये बिल्कुल गेम जैसा हो जाएगा। आजकल बच्चे कठिन से कठिन जो है गेम बिल्कुल आसानी से खेल लेते हैं, उसका कारण ये है कि उनको इंटरेस्ट है। अगर आपको फिजिक्स में इंटरेस्ट आने लग जाएगा तो आप फिजिक्स भी बिल्कुल गेम जैसे खेलने लगेंगे, बहुत आसानी से आपके लिए होते लगेगा। फिर अगली बात क्या है, हर एक वीडियो के बाद में आपको बहुविकल्पी प्रश्न मिलेंगे और उन बहुविकल्पी प्रश्नों का उत्तर देते ही आपको जो है रिपोर्ट भी मिल जाएगा, रिजल्ट भी मिल जाएगा और हम भी सेव करेंगे आपका रिजल्ट। तो इससे क्या होगा कि हमको पता रहेगा कि कौन सा बच्चा ध्यान से पढ़ रहा है, कौन सा बच्चा ऐसे ही वीडियो चालू करके और सोया था या क्या चीज़ें हुई, ये सारी बारे हमको भी जानकारी होती रहेगी। इससे न सिर्फ हम अपने पेरेंट्स के साथ में जो है कनेक्शन हमारा अच्छा रख पाएंगे, उसके साथ साथ बच्चों का भी जो है सही एनालिसिस कर पाएंगे। दूसरी बात यह है कि हम रेगुलर बेसिस में एग्ज़ाम्स लेने वाले हैं। मतलब ये है कि हम हर एक चैप्टर ख़त्म होने के बाद में आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस तो बताएंगे ही जो एग्ज़ाम्स में जो है रिपीट होते रहे हैं, और इसके साथ साथ आपको ये भी बताया जाएगा कि भैया इन सारे प्रश्नों का जो है आप पहले एग्ज़ाम लीजिए और उन सारे प्रश्नों को हल कीजिए, हमारे पास भेजिए, और जिस भी तरीके से जो है हम आपका एनालिसिस कर सकते हैं वो करते रहेंगे, ताकि हर एक बच्चे को उसकी ज़रूरत के हिसाब से एक्सक्लूसिवली ध्यान दे के उसकी स्थिति में सुधार किया जा सके। अगली बात क्या है, अगली बात यह है कि हम हम अपने हर एक चैप्टर के बाद में क्या करते हैं, हम माइंड मैप देते हैं भाई, ठीक है।
तो माइंड मैप क्या होता है कि ये रिवीजन के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। मतलब अगर हम आपको एक माइंड मैप दे देते हैं तो उस माइंड मैप को देखने से जो है आपको पूरा का पूरा चैप्टर एक बार में रिवाइज हो जाएगा। इससे जो है आपका समय बचता है। हम आपको जो है बहुत अच्छा नोट्स दे रहे हैं, माइंड मैप दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें देने से जो है हम आपका समय वहाँ बचाएंगे जहाँ आपको वेस्ट नहीं करना चाहिए, और वहाँ आप समय लगा पाएंगे जहाँ से आप ज़्यादा अच्छी तरीके से चीज़ें सीख सकें। ठीक है, तो इसके बाद में जो है एक और चीज़ जो मैं आपको बोलना चाहूँगा और वो ये है कि आपके पास में टीचर्स कैसे हैं। मतलब जब भी हम जो है एक किसी स्कूल को ज्वाइन करते हैं तो हमको एक सवाल रहता है कि हमारे टीचर्स आखिर हैं कैसे। तो मैं अपनी बात, अपने बारे में बात करूं और इससे जो है आपको थोड़ा अंदाज़ा लगेगा कि हम मतलब किस बारे में बात कर रहे हैं। सबसे पहले देखिए कि जो मेरी जो स्कूल है दसवीं तक हिंदी मीडियम में, और उसके बाद में जो है मैं N C E R T, C B S E मतलब केंद्रीय विद्यालय में भी पढ़ा हुआ हूँ। बेंगलोर जाके मैंने अपनी इंजीनियरिंग कंप्लीट की है, मैट्स यूनिवर्सिटी से मैंने एम एस सी की हुई है। उसके बाद में मेरे पास बी एड भी है। सॉफ्टवेयर इंडस्ट्रीज़ में भी जो है काम करने का मेरे पास में अच्छा खासा जो है अनुभव रहा है। हैदराबाद, बेंगलोर जैसे शहरों में मैं आठ से दस साल रहा हूँ। पियर्सन जैसी कंपनी, आप गूगल में सर्च कीजिए पियर्सन, तो पियर्सन जैसी कंपनीज़ के साथ में जो है मैंने काम किया हुआ है। और ऐसी जगहों में मेरा दस से ज़्यादा साल, जब देश में जो है डिजिटल एजुकेशन की जो है ज़रूरत नहीं थी, उस समय से मैं यूएस के बच्चों के साथ में जुड़ा रहा हूँ। ट्यूटर विस्टा या फिर जो है एडूराइट जैसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जिस पर मैंने काम किया हुआ है। ठीक है, खुद मेरी पढ़ाई बेंगलोर में हुई है। तो इन सारे के सारे अनुभव के बाद में जब मैं आपके साथ में जुड़ता हूँ तो लगभग मेरे को आपकी हर एक तकलीफ़ के बारे में पता है। आपको हिंदी और इंग्लिश के ट्रांसलेशन में प्रॉब्लम होती है, मैंने फेस की है। आपको सी जी सी बी एस ई के बोर्ड जो कोर्स हैं उसके कन्फ्यूजन में जो है प्रॉब्लम होती है, मैंने फेस किया हुआ है। अगर आपको जो है ये समस्या होती है कि हम कॉम्पिटिशन के ऊपर ध्यान दें या बोर्ड के ऊपर ध्यान दें, मैंने सब किया हुआ है। तो अगर मैं आपको सहयोग करता हूं तो जाहिर सी बात है कि आपको जो है बहुत अच्छा अनुभव होने वाला है। और इसी प्रकार का अनुभव न सिर्फ मैं बल्कि पूरी की पूरी अभीप्सा की टीम आपके लिए इसी प्रकार के अनुभवी शिक्षकों द्वारा जो है पढ़ाई करने का कार्य कर रहे हैं। तो आप हमारे साथ जुड़ेंगे तो आपको मल्टीपल बेनिफिट्स होने वाले हैं, साथ में आपकी पर्सनालिटी के ऊपर भी ध्यान दिया जाएगा। इन सारी चीज़ों के साथ में आप जुड़िए हमारे साथ अभीप्सा से, और फिर हमारी ये जो यात्रा चालू होगी कहाँ, एजुकेशन फॉर एक्सीलेंस, आपको एक्सीलेंस बनाना अभीप्सा की जिम्मेदारी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।